दोस्तों नमस्कार। तो हमारा IT act का आज हम दूसरा लेक्चर स्टार्ट करेंगे। थोड़ा सा लेट हो गए हैं, लेकिन कोई नहीं, आपके साथ इतने सारे फल है और फिर इतने सारे ये सब चीज़ें लेके हम आपके साथ आए हैं। और आशा करता हूँ कि आप लोग देख रहे होंगे, याद करने में थोड़ी सी दुविधा हो रही है। थोड़ा सा एक अगर आपको याद करना है तो आईटी और जेजे को थोड़ा सा साथ में रख के करना है ना, तो क्योंकि दोनों बालकों के बारे में, चाइल्ड के बारे में बात, ये अपना पॉक्सो और ये, तो दोनों ऐसे अपनी बात करते हैं, तो थोड़ा सा देख लेना, है ना। और कहीं-कहीं अगर आपको याद करने में थोड़ी सी दुविधा होती है, जैसे गुड फेथ कहाँ है, गुड फेथ आईटी में आपके भी दिया है और यहाँ पे भी आपको दिया है, तो थोड़ी सी थोड़ी सी चीज़ों को आपको समझना है। यहाँ पे हंड्रेड में दिया है जेजे में, और आईटी में आपके एट्टी फोर, क्या बोलते हैं, हाँ एट्टी फोर समथिंग में आपका दिया है। तो इस तरीके से अगर आप याद करोगे तो थोड़ा सा समझ में आएगा चीज़ों को, ठीक है। और ठीक है, चलिए, तो आज हमारा आईटी का आज हम दूसरा लेक्चर लेके आए हैं और हम कहाँ तक कर चुके थे, हमारा चैप्टर थ्री तक हम पूरा कर चुके थे, है ना। चैप्टर थ्री तक हम ऑडिट डॉक्यूमेंट के बारे में सेवन ए भी पढ़ चुके थे, हमने उसका इलेक्ट्रॉनिक का आपका गजट्स के बारे में भी पढ़ा दिया था। इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह से संबंधित जो भी नियम बनाएगा केंद्र सरकार बनाएगी वो टेन में है, काय में दिया है, टेन में दिया है, ठीक है। और टेन ए में मैंने आपको कॉन्ट्रैक्ट की विधि मान्यता के बारे में बताया था, तो इसके ये है। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा चैप्टर फोर। देखो चैप्टर फोर, चैप्टर फोर का नाम है इलेक्ट्रॉनिक अभिलेख का अधिकार, अभिस्वीकृति और प्रेषण के बारे में बात करता है। तीन चीज़ों के बारे में ये बात करता है। मेरे ख्याल से मैंने यहाँ पे भी पढ़ा दिया था, हाँ ये भी हो गया था, चैप्टर फोर भी हो गया था, चैप्टर फाइव भी हो गया था। मैंने बोला था इलेक्ट्रॉनिक अभिलेख को ऊपर रख लेना, इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड को ऊपर रख लेना, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह होंगे। तो ये ऐसे ही आपने सुरक्षित मतलब सुरक्षित इलेक्ट्रॉनिक अभिलेख कहाँ है चौदह में, सुरक्षित इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह कहाँ है पंद्रह में, और सुरक्षित प्रक्रिया और प्रणाली कहाँ है सोलह में, कहाँ है सोलह में है प्रक्रिया प्रणाली, मतलब इनके संबंध में जो भी चीज़ें हैं वो कौन नियत करेगा। यहाँ पे एक चीज़ याद रखना, सेंट्रल गवर्नमेंट अगर आपको डाउट आए तो कहीं से भी कुछ भी अगर आप लगाओ ना तो सेंट्रल गवर्नमेंट ही ऑप्शन में रखना आप पहला चॉइस, ठीक है। चैप्टर सिक्स क्या है, चैप्टर सिक्स बात करता है प्रमाणकर्ता प्रणाली का विनियमन के बारे में कि भैया प्रमाणकर्ता प्रणाली का विनियमन करने के बारे में बात करता है, ठीक है ना। प्रमाणकर्ता अधिकारी आपको पता ही है कहाँ है, टू जी में है, जो लाइसेंस ग्रांट करता है, ठीक है। और जैसे अब प्रमाणकर्ता प्राधिकारियों का विनियमन और टू एम में कंट्रोलर है, तो यहाँ पे पूरा कंट्रोलर के बारे में बात करी गई है। अनुज्ञप्ति कौन प्रदान करता है, आवेदन कितने दिन के भीतर करना है, नवीनीकरण कितने दिन के भीतर करना है, इन सब के चीज़ों के बारे में हमें कहाँ से कहाँ तक ये दिया गया है, तो ये हमें दिया गया है सत्रह से चौंतीस, मतलब सत्रह दूनी चौंतीस और छः, ठीक है, छः आपका चैप्टर है, सत्रह दूनी चौंतीस है। चैप्टर के नाम भी आप लोग याद रख लेना, थोड़ा सा आपको आसानी होगी चीज़ों को समझने समझने में और समझते हुए आगे बढ़ने में, ठीक है ना। तो ये वाली चीज़ें आप लोग थोड़ा सा इसको याद करते जाएंगे आगे, ठीक है। चलिए इसको करते हैं याद, ठीक है, देखते हैं क्या हो गया। चलिए आगे कहानी को लेके आगे बढ़ता है भैया। चलिए chapter five, chapter six, chapter six क्या बोलता है? प्रमाणकर्ता प्राणी, प्रमाणकर्ता प्रणाली का विनियमन के बारे में बात करता है। प्रमाणकर्ता प्रणाली का विनियमन, प्रमाणकर्ता प्रणाली का विनियमन, ठीक है, ये आपका है चैप्टर सिक्स के बारे में मैं बात कर रहा हूँ। कहाँ से कहाँ तक दिया है? सत्रह से चौंतीस तक, दुगने पर। क्या बात करता है? ये बात करता है आपका सेवनटीन कंट्रोलर के बारे में। किसके बारे में बात कर रहा है? कंट्रोल। कहाँ डिफाइन है? टू के एम में। प्रमाणकर्ता अधिकारी कहाँ डिफाइन है? टू के जी में, ठीक है, टू के एम में। क्या है कंट्रोलर? कंट्रोलर के बारे में क्या बोला गया है? ये बोला है कि केंद्र सरकार राजपत्र द्वारा प्रमाणकर्ता अधिकारियों का एक नियंत्रक नियुक्त करेगी। प्रमाणकर्ता अधिकारियों का एक क्या होगा? कंट्रोलर होगा, नियंत्रक होगा, जो ये सब चीजें उसके पावर में रहेगी। तो अपॉइंट कौन करता है? अपॉइंटेड बाय, बस ये याद रखना है, अपॉइंटेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट, केंद्र सरकार अपॉइंट करती है। आवश्यकता अनुसार उपनियंत्रक या अन्य अधिकारी कर्मचारी भी नियुक्त करेगी। मतलब कंट्रोलर भी नियुक्त करती है, सब कंट्रोलर भी नियुक्त करेगी, और जो कर्मचारी हैं वो भी क्या नियुक्त करेगी? सेंट्रल गवर्नमेंट, आवश्यकता नीड लगेगी तो, है ना। चलिए इसके बाद नियंत्रक केंद्र सरकार के साधारण नियंत्रण में होगा और ये कंट्रोलर खुद एक केंद्र सरकार के कंट्रोलर में रहेगा, कंट्रोल में रहेगा कंट्रोलर, किसके साधारण नियंत्रण में रहेगा आपका? सेंट्रल गवर्नमेंट के। होता क्या है, दूसरा पार्ट इसमें जब हम पढ़ते हैं तो क्या लिखा है, सभी नियंत्रक के अधीन होंगे। ये सभी जो उप नियंत्रक है, कर्मचारी हैं, ये किसके अधीन होंगे? कंट्रोलर के अधीन होंगे। और नियंत्रक कार्यालय की मोहर होगी, नियंत्रक कार्यालय की मोहर होगी और अर्हताएं केंद्र सरकार द्वारा निहित की जाएंगी। नियंत्रक में कार्यालय की इसको एक मोहर दी जाएगी, उसकी वो जरूरत पड़ेगी और इसकी अर्हताएं जो क्वालिफिकेशंस होंगी वो कौन नियुक्त करेगा, वो आपका केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगी, बताएगी। ठीक है, तो ये इसमें सिर्फ एक ही क्वेश्चन आपका आ सकता है कि कंट्रोलर को अपॉइंट कौन करता है, तो वो कौन करता है, सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। और आवश्यकता अनुसार अगर कंट्रोलर वगैरह को अगर अपॉइंट करना है, कर्मचारी को अपॉइंट करना है, तो वो भी सेंट्रल गवर्नमेंट क्या कर सकती है, कर सकती है, केंद्र सरकार कर सकती है। ठीक है, 18 में इसकी ड्यूटी है, ड्यूटीज आप लोग याद कर लेना, ज़्यादा ड्यूटीज है नहीं। तो 18 में आपको क्या है, ड्यूटीज है। 19 में आपका विदेशी प्रमाणकर्ता अधिकारी को मान्यता है, विदेशी प्रमाणकर्ता अधिकारी को मान्यता है, ये भी आपका प्रमाणकर्ता अधिकारी टू की, तो क्या केंद्र सरकार के पूर्व अनुमोदन से विदेशी प्रमाणकर्ता को मान्यता प्रदान कर सकता है और नियंत्रक मान्यता का प्रतिसंहरण भी कर सकता है। पावर ऑफ कंट्रोलर यहाँ पे आपको देखने मिल रही मान्यता देने से संबंधित, किसको मान्यता देगा वो, विदेशी वालों को, विदेशी प्रमाणकर्ता। तो ये क्या कर सकता है कंट्रोलर, दे भी सकता है और ले भी सकता है, यहाँ पे देगा यहाँ पे लेगा। ठीक है, तो ये वाली चीजें आपको याद रखनी है। यहाँ पे अगर विधि मान्यता से प्रश्न अगर आता है कि विदेशी प्रमाणकर्ता द्वारा विधि विदेशी प्रमाणकर्ता अधिकारी को मान्यता देना कैसे है, तो देता कौन है, कंट्रोलर देता है। 19 में कौन देता है, कंट्रोलर देता है। 19 में कौन देता मान्यता, कंट्रोलर देगा और कंट्रोलर ही ले लेगा। ठीक है, लेकिन इसके बाद कंसेंट करनी है इसकी, सेंट्रल गवर्नमेंट की, पहले कंसेंट करो बाद में। और टू एन में मैंने पढ़ाया था निरसन के बारे में, तो टू एन आपको बहुत अच्छे से याद हो गया होगा, आशा करता हूँ कि टू एन आपको बहुत अच्छे से याद हो गया होगा। ठीक है ना, याद हुआ कि नहीं हुआ? ठीक है, तो ये इस तरीके से आप पूरा याद कर लेना, 19 याद कर लेना, ट्वेंटी, ट्वेंटी में तो आपका रिपील है, ठीक है, रिपील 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 है रिपील। ठीक है, विदेशी प्रमाणकर्ता वाला जरूर याद रख लेना। आपको कंट्रोलर करता है, मान्यता कौन देता है, कंट्रोलर देता है, लेकिन केंद्र सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट की पूर्व आपको क्या चाहिए, अप्रूवल चाहिए, अनुमोदन चाहिए, तभी जाके आप ये सब काम कर सकते हो। ठीक है, देन इसके बाद देन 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 इसके बाद ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह और प्रमाणकर्ता प्रमाण पत्र जारी करने के लिए अनुज्ञप्ति के बारे में बात करता है। इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह प्रमाण पत्र जारी करने के लिए क्या करता है वो, इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह प्रमाण पत्र जारी करने, जारी करने के लिए अनुज्ञप्ति प्रदान करता है। ठीक है, अब क्या है, ये आपने पढ़ा है कि भैया issue of licence electronic signature certificate के बारे में जब भी हम पढ़ते हैं तो इसके साथ हमें बहुत अच्छे से पढ़ना है कि आवेदन कितने दिन के भीतर करना है, तो आवेदन कौन करता है, तो एनी पर्सन क्या करता है, आवेदन करता है।
आवेदन किसको करना है? कंट्रोलर को करना है, ठीक है, करना है कि नहीं करना है? बिल्कुल। अनुज्ञप्ति के लिए आवेदन नियंत्रक को किया जाएगा। अनुज्ञप्ति की अवधि वो होगी जो केंद्र सरकार विहित करे। अनुज्ञप्ति अंतरणीय नहीं होगी। यही आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका निकल के आता है। लाइसेंसी, लाइसेंस नो ट्रांसफरेबल, अनुज्ञप्ति जो लाइसेंस आपको मिलेगा वो अंतरणीय नहीं होगा। ये वाली बात कहाँ लिखी है? इक्कीस के तीन के बी में आपको देखने मिल जाएगी, है ना। तो देखो पढ़ने का तरीका आपका यही है। अब इसको थोड़ा सा अपन एनालाइज करते हैं जिससे आपको क्या हो जाए, पूरा याद हो जाए चीज़ों को, ठीक है। तो बीच तक में कोई दिक्कत तो नहीं आनी चाहिए मेरे ख्याल से, है ना। बाकी आप लोग देखते हैं क्या होता है, आगे आगे देखते हैं क्या होता है। अरे यार ये तो मैंने ख़राब कर लिया, चलो कोई दिक्कत नहीं है। अपॉइंटेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट, किसको अपॉइंट करता है? कंट्रोलर को। ये मैंने यहाँ पे क्या है उसकी ड्यूटीज हैं, अठारह में ड्यूटीज, सत्रह में खुद की अपॉइंटेंट, उन्नीस में मैं बता चुका हूँ, उन्नीस में विदेशी प्रमाणकर्ता अधिकारी के बारे में बात होती है। विदेशी प्रमाणकर्ता अधिकारी के बारे में क्या बात होती है कि भैया कंट्रोलर क्या कर सकता है, विद the approval और सेंट्रल गवर्नमेंट से क्या कर सकता है भैया, वो अपॉइंट करेगा ना यार। और क्या कर सकता है, उनको जो विधि मान्यता के बारे में है, या विधि मान्यता दे सकता है, क्या दे सकता है, विधि मान्यता दे सकता है। और फिर वापस प्रत्याहृत भी कर सकता है। प्रत्याहृत मतलब रेस्टिट्यूट, वापस रिकवर कर सकता है, वापस ले सकता है, ठीक है। इसके बाद आपका ट्वेंटी ट्वेंटी से मैंने आपको बताया है सब खत्म, रिपील टू के एन में। इक्कीस बहुत इंपॉर्टेंट है। इक्कीस में सीधा सीधा बोल रहा है कि जब भी आपको लाइसेंस प्राप्त करना है प्रमाणकर्ता प्राधिकारी, तो ये क्या बोल रहा है, कंट्रोल के पास क्या लगाओगे, एप्लीकेशन लगाओगे। कंट्रोल के पास क्या जाएगी, एप्लीकेशन जाएगी, ये बोल रहा है, ठीक है। कितने टाइम में लगाओगे, जो स्टेट गवर्नमेंट, जो सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करे, सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करे, प्रिस्क्राइब्ड करे, ये करे। तीसरा ये बोल रहा है कि जो लाइसेंस आपको प्रोवाइड किया जाएगा not be transferable, not be transferable, transferable नॉट बी ट्रांसफरेबल भैया, नॉट बी ट्रांसफरेबल। क्लियर हुआ? देखो इतना आपको याद हो जाना चाहिए, ये वाला तीसरे पॉइंट में आपका समझ गए, समझ गए ना चीज़ों को। देखो बोरिंग है थोड़ा सा, लेकिन आपको इंटरेस्ट के साथ इसको देखते हुए चलना है। जैसे कि चैप्टर सिक्स किसके बारे में बात करता है? कंट्रोलर के प्रमाणकर्ता प्राधिकारी के संबंध के विषय में बात करता है। ये बोल रहा है सत्रह में कंट्रोलर, कंट्रोलर को अपॉइंट कौन करेगा? स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करेगी। अगर आवश्यकता अनुसार उप कंट्रोलर को भी अपॉइंट कर, कर्मचारी को भी अपॉइंट कर सकती है, ठीक है। इसके बाद सभी का नियंत्रण कौन करेगा? कंट्रोलर करेगा। उसके बाद अपना क्या है, उसके बाद अपना ये है कि भैया इसकी जो क्वालिफिकेशन सेट करेगी वो सेंट्रल गवर्नमेंट सेट करेगी। उसके बाद अठारह में ड्यूटी बता दी, अठारह में क्या बता दी? कंट्रोलर की ड्यूटी बता दी। उन्नीस में क्या बता दिया? उन्नीस में विदेशी प्रमाणकर्ता अधिकारी को मान्यता देने का काम भी कंट्रोलर का करता है, ठीक है। उसके बाद बीस में क्या है? रिपील्ड है। इक्कीस में क्या है? इक्कीस में ये बोल रहा है कि इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह को प्रमाण जारी करने के लिए अनुज्ञप्ति, लाइसेंस, किसका लाइसेंस? इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह। और ये बार बार बताने की जरूरत नहीं है कि इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह कहाँ है, <coughs> बहुत अच्छे से आपको याद हो गया होगा, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह कहाँ है, इलेक्ट्रॉनिक ये कहाँ है, इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह टी के टी के ए में है, इलेक्ट्रॉनिक अभिलेख टी में है, इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह प्रमाण पत्र टी बी में है, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह लगाना डी में है, इलेक्ट्रॉनिक डी ए में अपील अथॉरिटी है, ये सब चीजें मैं पढ़ा चुका हूं आप लोगों को, ठीक है। और अनुज्ञप्ति कहाँ है? जेड में है, जेड में, जेड में, ठीक है। तो ये वाली चीजें आपको बहुत अच्छे से याद हो गई होंगी। चलिए अब बात सीधा नॉट ट्रांसफरेबल बहुत अच्छे से याद कर लेना, अंडरलाइन स्टार बना लेना। देन इसके बाद अनुज्ञप्ति के लिए आवेदन जब भी आप लगाओगे, और अनुज्ञप्ति के लिए जब आवेदन लगता है, लाइसेंस ग्रांट करने के लिए जब भी आवेदन लगते हैं, तो अपेक्षित दस्तावेज सहित पच्चीस हजार रुपए से अनधिक फीस होगी। पच्चीस हजार आपको जमा करना भैया अनुज्ञप्ति के लिए। जब भी आप लाइसेंस रिकॉर्डिंग जब आवेदन लगाते हो तो twenty two, twenty two, twenty two, twenty two में पच्चीस हजार ले रहा है आपसे लाइसेंस ग्रांट कराने के लिए, ठीक है। लाइसेंस के लिए आवेदन जब आप करते हो तब प्रारूप केंद्र सरकार द्वारा विहित किया जाएगा। ये भी आपको बात अच्छे से समझ में आ गई होगी, आ गई होगी कि नहीं आ गई होगी? आ गई होगी भैया, ठीक है। थोड़ा सा समझें इस चीज को, ठीक है। चलिए, अरे यार राम जाने राम जाने, ठीक है। इसके बाद अनुज्ञप्ति के नवीकरण के बारे में अगर आपको 45 दिन के पूर्व किया जाएगा आवेदन, समाप्त होने के 45 दिन के पूर्व कर दो आवेदन कि भैया मुझे लाइसेंस न्यू रिन्यू कराना है, ठीक है। तो नवीकरण की फीस भी सुन लो आप, पाँच हज़ार रुपये लगेगी आपको तेईस में, ठीक है। चौबीस में मना कर देगा कि नहीं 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 नहीं, नहीं ना, ठीक है। सुन तो सुनवाई का अवसर दिया जाएगा, उसके पश्चात ही क्या किया जाएगा, मना कर दिया जाएगा कि हम आपको लाइसेंस प्रदान नहीं करेंगे। फिर उसके बाद अनुज्ञप्ति का निलंबन है, उसके बाद दस दिन में आपको सूचना देनी, ठीक है, अवधि के भीतर निलंबित किया जाएगा, सुनवाई का अवसर ना दे दिया गया हो तब तक, ठीक है। उसके बाद प्रतिसंहरण और प्रतिसंहरण की सूचना है, ठीक है। उसके बाद प्रत्यायोजन है, प्रत्यायोजन के बाद उल्लंघन के अन्वेषण के बारे में सख्ती है, उसके बाद कंप्यूटर डाटा की पहुंच है, उसमें अगर कोई व्यक्ति बाधा डालता है तो ये सब चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। देखो आप करते हैं इसको याद, किसी कहानी को, इसकी कहानी को ऐसे याद करते हैं। चौबीस का नहीं है, पच्चीस है, पच्चीस के बाद सीधा चलो आ जाओ बनाते हैं। ऊपर इधर से चलते हैं अपन, अच्छी कहानी को लेते हुए चलते हैं, ठीक है। चलिए चलो, ये क्या है, अनुज्ञप्ति, लाइसेंस। लाइसेंस प्राप्त करना है तो आपको लगाना पड़ेगा आवेदन। क्या लगाना पड़ेगा, जब भी लाइसेंस प्राप्त करना है तो आपको लगाना पड़ेगा आवेदन। आवेदन के बाद आपको जब भी रिन्यू कराना है तो उसके लिए भी आपको क्या लगाना पड़ेगा, आवेदन, ठीक है। दोनों चीज, अगर आवेदन को मैं क्या करूंगा, नामंजूर करूंगा, रिफ्यूज करूंगा, रिफ्यूज, तो उसकी बारे में बात करता है आपका ट्वेंटी फोर। उसके बाद सस्पेंड कर दूंगा, निलंबन, सस्पेंड, ये ट्वेंटी फाइव आपका बात करता है इसके बारे में। देन इसके बाद निलंबन और प्रतिसंहरण की सूचना, रिवोक, सस्पेंड और रिवोक की सूचना, इसके बारे में बात करता है आपका ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। देन इसके बाद, इसके बाद, इसके बाद, इसके बाद, इसके बाद आपका पच्चीस के बाद सीधा आपको अट्ठाईस देखना है, अट्ठाईस देख लो, पच्चीस के बाद अट्ठाईस, सत्ताईस भले ही छोड़ दो, सत्ताईस में इतना नहीं है, प्रत्यायोजन की शक्ति अपन पढ़ लेंगे, फिर भी अपन पढ़ लेते हैं, अगर थोड़ा सा आपको ध्यान व्यान हो जाए तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। आ जाइए सत्ताईस देख लेना, प्रत्यायोजन, ठीक है, अट्ठाईस देख लो, उल्लंघन के बारे में बात करता है। कैसा उल्लंघन? अन्वेषण में उल्लंघन करने के बारे में 78 के साथ ये पढ़ा जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा अपन इसको समझते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है तो ये 78 के साथ पढ़ा जाएगा। देखो अभी इनको किस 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 के साथ पढ़ना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए ये देखते हैं। हाँ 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 ठीक है, चलिए इसके बाद बत्तीस बत्तीस तैतीस डिस्प्ले ऑफ लाइसेंस। चलो अभी इतना समझते हैं, चैप्टर पे अभी नहीं रुकते। डिस्प्ले ऑफ लाइसेंस और सरेंडर ऑफ लाइसेंस ये बहुत इंपॉर्टेंट है, और चौंतीस में प्रकटीकरण है। ठीक है, चलो तैतीस भी याद रख लो, बत्तीस भी याद रख ही लो यार, ये लो। चलो तो भैया अनुज्ञप्ति के लिए आवेदन किया जाएगा ट्वेंटी टू में। कितनी फीस है? पच्चीस हजार। कहाँ करना है आवेदन? आवेदन करना कहाँ है? वो कंट्रोलर के पास करना है आवेदन। किसके पास करना है आवेदन? आवेदन की अपेक्षा दस्तावेज पच्चीस हजार रुपये अनधिक केंद्र सरकार जो कि वेद करे उसके पास। ठीक है, तो जो भी आपका केंद्र सरकार बोले अनुज्ञप्ति prescribed by central government, fees कितनी है? Prescribed by central government, prescribed by central government, fees कितनी है? पच्चीस हजार रुपये याद रखना। इसको रीड विथ किया जाता है किसके साथ? पैंतीस के साथ। देखो पैंतीस क्या बोल रहा है, इसको पैंतीस के साथ रीड करो। क्या बोल रहा है? प्रमाणकर्ता अधिकारी द्वारा इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह प्रमाण पत्र जारी किया जाना। बात कर रहा है कि नहीं कर रहा है? और पच्चीस हजार वहां पे भी लिखी है एप्लीकेशन फीस। मतलब अगर सर्टिफाइंग अथॉरिटी इशू करता है इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर के लिए तो फिर फीस कितनी लगेगी? सर्टिफिकेट इशू कर रहा है मतलब इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर के लिए अगर बात हो रही है तो फीस सर्टिफिकेट इशू करने के लिए, तो वहां पे भी फीस कितनी है? पच्चीस हजार रुपये। यही वाली चीज तो लिखी है पैंतीस में, प्रमाणकर्ता अधिकारी द्वारा इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह प्रमाण पत्र जारी किया जाना, प्रमाणकर्ता प्राधिकारी द्वारा इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह प्रमाण पत्र जारी किया जाना। और ये आपका लिखा है ट्वेंटी इसमें टू में, तो ट्वेंटी टू में स्टेट गवर्नमेंट प्रिस्क्राइब्ड फीस पच्चीस हजार लगेगी भाई। ठीक है, तो ट्वेंटी टू के साथ हमेशा क्या पढ़ना है? थर्टी फाइव पढ़ना है। अब ट्वेंटी थ्री रिन्यू की पावर कहाँ है? ट्वेंटी थ्री में भैया। ट्वेंटी टू में आवेदन पच्चीस हजार स्टेट गवर्नमेंट प्रिस्क्राइब, पैंतीस में इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर पे, इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर के लिए सर्टिफिकेट जारी कराने के लिए, ठीक है, तो पच्चीस हजार फीस जमा करनी पड़ेगी। कितनी जमा करनी पड़ेगी इलेक्ट्रॉनिक प्रमाणकर्ता अधिकारी को? पच्चीस हजार फीस आवेदन लगाना पड़ेगा। तो, तो ये रिन्यू के लिए, रिन्यू के लिए रिन्यू लाइसेंस रिन्यू कराना है तो कितनी? पांच हजार रुपये।
पाँच हज़ार में दोबारा लाइसेंस क्या होता है? रिन्यू। लेकिन इसके पहले इसके पहले जिस दिन ये समाप्त हो रहा, मान के चलो एक तारीख को हो रहा तो एक के पैंतालीस दिन के पूर्व क्या लगाना पड़ेगा आपको? आवेदन लगाना पड़ेगा। क्या लगाना पड़ेगा? आवेदन। पैंतालीस दिन के पहले आपको समाप्ति के पैंतालीस दिन के पहले पहले आपको क्या लगाना पड़ेगा भैया? आवेदन लगाना पड़ेगा। इसके बारे में ये बात करता है, ठीक है। इसके बाद 24, अब ये दोनों से काम नहीं बन रहा, आवेदन लगाया, रिन्यू करने, आवेदन लगाया, मना कर दिया, ना मंजूर कर दिया, रिफ्यूज कर दिया, ठीक है। तो 24 में आपका क्या है? रिफ्यूज है कि भैया नहीं, अनुज्ञप्ति प्रदान करने और ना मंजूर करने के लिए प्रक्रिया के बारे में बात करता है। तो ये बोल रहा है कि पहले हम सुनवाई का अवसर जरूर देंगे, फिर सुनवाई करने के बाद ही करेगा ये सब, चाहे तो हाँ बोल या ना बोल। तो सुनवाई के बाद बस अकेला इतना याद रख लेना, जब भी हमें नामंजूर करना है या हमें प्रदान करना है तो पहले हम क्या करेंगे, सुनवाई करेंगे, देन उसके बाद ही हम क्या करेंगे, आगे की प्रक्रिया करेंगे। तो ये 24 में आपका रिफ्यूज नाम से अच्छे से याद कर लेना। 25 में सस्पेंड है और यहाँ पे आपका सरेंडर है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। ये सरेंडर है, 33 में सरेंडर है, 25 में आपका सस्पेंस है, 32 में आपका क्या है, 32 में आपका क्या है, display of licence, display of licence प्रदर्शन करना पड़ता है ना, लाइसेंस दिखाना पड़ता है, तो ये डिस्प्ले ऑफ लाइसेंस भैया, डिस्प्ले ऑफ लाइसेंस भैया, डिस्प्ले ऑफ लाइसेंस भैया, ठीक है। तो ठीक है भैया, आपको और आपको क्या करना है, डेफिनेशन मतलब ये क्या बोलते हैं, पनिशमेंट आपको खुद याद करनी है, ठीक है, क्योंकि पनिशमेंट का कोई सॉल्यूशन तो नहीं है यार, बहुत सारा है अपने आप में, बहुत सारा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग समझना उस चीज़ को, जितने मुझसे याद कराने की बन रही है, और मैं समय निकाल के आप लोगों के लिए ये काम कर रहा हूँ, ठीक है। समय बहुत कम है, मेरे बैच चलते रहते हैं, ठीक है। तो ये वाली चीज़ें आप लोगों को समझनी चाहिए कि आप लोगों के लिए थोड़ा-थोड़ा करता हूँ, क्योंकि ये हिंदी में मिलना थोड़ा सा मुश्किल है, हिंदी में मतलब वन शॉट थोड़ा सा कम बनाते हैं लोग, इसलिए तो हिंदी में अपन बना रहे हैं। सस्पेंड, सस्पेंड मतलब क्या होता है, निलंबन। निलंबन के बारे में बात करता है। निलंबन के बारे में क्या बात करता है, सस्पेंशन ऑफ लाइसेंसी कंट्रोलर करेगा। <coughs> कौन करेगा, कंट्रोलर करेगा। सस्पेंस सर्टिफाइंग अथॉरिटी यदि 10 दिन से ज्यादा, 10 दिन से ज्यादा है तो सस्ती, 10 दिन से ज्यादा सस्पेंड करते हैं तो अपॉर्चुनिटी ऑफ हियरिंग सुना जाएगा। ये देखो क्या लिखा है, सस्पेंड के बारे में जरूर पढ़ लो। क्या लिखा है, नियंत्रक प्रतिसंरहित कर सकेगा, प्रतिसंरहित कर सकेगा और सम्यक जांच के पश्चात निलंबित कर सकेगा। जब्त कर लेगा भैया लाइसेंस इनका, प्रतिसंरहित कर लेगा, जब्त कर लेगा, देन उसके बाद क्या जांच करेगा, फिर निलंबित करेगा। परंतु कोई अनुज्ञप्ति 10 दिन की अवधि से अधिक के लिए तब तक निलंबित की जाएगी जब तक कि सुनवाई का अवसर ना दे दिया जाए।
ठीक है, तो 10 दिन तक क्या कर सकते हो आप, निलंबित कर सकते हो अधिक की अवधि के लिए, जब तक, कब तक, जब तक कि आप सुनवाई का अवसर ना दे दिया जाए। जनरल रूल तो यह है कि कंट्रोलर क्या कर सकता है, प्रतिसंरहित कर सकता है, और क्या कर सकता है, जांच करने के बाद ही क्या करेगा, निलंबन करेगा। लेकिन अगर आप 10 दिन से अधिक के लिए क्या करते हो, ये जब्ती करते हो, ये प्रतिसंहरण करते हो, तो पहले आपको सुनवाई का अवसर देना पड़ेगा, सुनवाई होगी देन उसके बाद आप क्या कर सकते हो, सलम-, निलंबित कर सकते हो। तो थोड़ा सा कॉन्सेप्ट को समझते हुए आगे बढ़ जाओ। 25 में क्या लिखा है, 25 में अगर मैं बात करूं, 5 दूनी क्या होता है, 10 होता है, 5 दूनी क्या होता है, 10 होता है। तो 10 दिन से अधिक के लिए क्या कर सकते हैं, सस्पेंड कर सकते हैं। वो क्या कर सकते हैं भैया, सस्पेंड कर सकते हैं। लेकिन ये सस्पेंड करने की पावर किसको है, कंट्रोलर को है। किसको है, कंट्रोलर को। कंट्रोलर जांच भी करेगा और जांच के साथ है सुनवाई का अवसर भी देगा, भैया उनको सुनना, हेयरिंग अपॉर्चुनिटी देना है, ठीक है। उसके बाद सस्पेंशन और रिवोकेशन के बारे में बात करता है। क्या बात करता है आपका 26 कि भैया सूचना डाटा संचय प्रकाशित कराएगा और एक से अधिक विधान वृद्धिनिष्ठ किए गए हैं तो सूचना प्रत्येक विधान में प्रकाशित की जाएगी। ये छोड़ दो, इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। उसके बाद आपका है प्रत्यायोजन। अकेला बस सूचना के लिए बात करना कि निलंबन और सस्पेंशन की सूचना जो है, ठीक है, वो आपको कहाँ है, 28 6 में है, आपके 27 में प्रत्यायोजन है। प्रत्यायोजन नियंत्रक अपनी शक्ति को उपनियंत्रक और सहायक नियंत्रक और अन्य अधिकारी को प्रत्यायोजित कर सकता है, बांट सकता है, ठीक है, सबकी सीधी बात। कंट्रोलर की पावर किसके पास भी रहेगी भैया, वो उपनियंत्रक को भी दे सकता है और जो अन्य अधिकारी हैं उनको भी दे सकता है, कर्मचारी को नहीं देगा, कर्मचारी नहीं लिखा है, अन्य अधिकारी लिखा है, ठीक है, याद रखना, भले अपॉइंट कर देता है सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है। उसके बाद देन इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, उसके आगे 28 वेरी इंपॉर्टेंट है, 28 के साथ हमेशा 78 पढ़ना है, ठीक है। 28 के साथ क्या पढ़ना है, 78 पढ़ना है। वहां पे इंस्पेक्टर क्या करता है, इन्वेस्टिगेशन करता है। पुलिस, पुलिस, पुलिस इन्वेस्टिगेशन के बारे में बात करी गई 78 में, और यहाँ इन्वेस्टिगेशन का उल्लंघन बोला है। देखो क्या बोला है, यही नियंत्रक या उसके द्वारा अधिकारी, प्रारंभिक अधिकारी आयकर अधिनियम, कौन सा अधिनियम, आयकर अधिनियम 1961 के अनुसार अन्वेषण करेगा। अगर कोई व्यक्ति उल्लंघन करता है तो उसका इन्वेस्टिगे-, उनका इन्वेस्टिगेशन यहाँ पे कंट्रोलर करता है। उल्लंघनों का इन्वेस्टिगेशन करने के लिए कंट्रोलर और उसका अन्य अधिकारी जो है वो 1961 का आयकर एक्ट के अधीन करेगा, आयकर एक्ट के अधीन करेंगे। वो क्या करेंगे, इन्वेस्टिगेशन। रीड विथ 78 जरूर याद रखना, वहां पे पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है। क्या करती है, पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है, इसलिए आपको थोड़ा सा वहां पे थोड़ा सा देखना है। उसके बाद प्रत्यायोजन आपको पता ही है कि कंट्रोल पावर बांट सकता है भैया, उपनियंत्रक को भी बांट सकता है और उसके अन्य अधिकारियों को भी बांट सकता है। देन इसके बाद आपका डिस्प्ले याद रख लेना अकेला कि भैया अनुज्ञप्ति का डिस्प्ले कहाँ है, तो डिस्प्ले आपका क्या है, लाइसेंस, डिस्प्ले ऑफ लाइसेंस 32 में है अनुज्ञप्ति का प्रदर्शन। और उसके बाद तेईस, 33 में आपका सरेंडर ऑफ लाइसेंस है। किसको सरेंडर करना है, कंट्रोलर को सरेंडर करना है, ठीक है।
किसको सरेंडर करना है? कंट्रोलर को सरेंडर करना है। और अगर आप क्या करते हो, असफल रह जाते हो सरेंडर करने में, तो 5 लाख रुपए जुर्माना अमेंड हो गया 2023 में। बहुत इंपॉर्टेंट। सरेंडर किसको करना है? डिस्प्ले हो गया। सरेंडर किसको करना है? कंट्रोलर को करना है। और अगर आप असफल रहते हो तो 5 लाख रुपए जुर्माना है। कितना फाइन लगेगा? 5 लाख। पहला आपका अमेंड 2023 का। जब तक अपन जब से पढ़ रहे हैं तो फाइन में आपको यही चीज़ देखने मिल रही है, ठीक है। और 38 में आप रिवोकेशन के साथ पढ़ सकते हो उसको। 38, 38 में आपका रिवोक है शायद से, अंकीय चिन्ह का प्रतिसंहरण के बारे में बात करता है, करता है कि नहीं करता है? तो ये 26 के साथ जाएगा आपका, है ना। सूचना देना है इसके साथ आपका जा सकता है कि अंकीय चिन्ह प्रमाण पत्र को प्रमाणितकर्ता को सूचना उपयोगकर्ता को देना पड़ेगा। और उनतालीस में तो सेम सेम लिखा है, उनतालीस और छब्बीस, छब्बीस उनतालीस एक ही है। क्या बोला? निलंबन प्रतिसंहरण की सूचना अंकीय प्रमाण पत्र में वृद्धनिष्ठ विधान में प्रकाशित करवाएगा, वृद्धनिष्ठ विधान में प्रकाशित कराएगा, इसमें डाटा संचयन प्रकाशित कराएगा और विधान में वृद्धनिष्ठ किए गए विधान में प्रकाशित कराया जाएगा। तो ये थोड़ा सा 26 और उनतालीस एक जैसे हैं, उसके साथ 38 भी आपका एक ही जैसा है कि अनुज्ञप्ति का निलंबन है तो वो अनुज्ञप्ति का निलंबन, ठीक है, इसमें प्रतिसंहरण है, आपने 25 में अपन ने निलंबन पढ़ा, याद हो गया कि नहीं हो गया भैया? 22 में आपका क्या है? पहली चीज़ तो देखो 17 में कंट्रोल था, 18 में आपकी उसकी ड्यूटी थी, 19 में आपको विदेशी वालों को आ, उसको विधि मान्यता देनी थी, वो कंट्रोलर देगा की पूर्व। 20 में आपका निरसन के बारे में बात करता था। देन उसके बाद हमने क्या देखा, हमने देखा 21 में, 21 में इलेक्ट्रॉनिक प्रमाण पत्र जारी करने के संबंध में अनुज्ञप्ति के बारे में कौन देता है, ठीक है, कंट्रोलर देता है, लेकिन ये ट्रांसफरेबल होता है क्या? बिल्कुल नहीं। लेकिन यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह प्रमाण पत्र जारी करने के संबंध में अनुज्ञप्ति है, ठीक है, ये जरूर याद रखना। उसके बाद 22 में आप आ गए, 22 में हमने क्या पढ़ा, लाइसेंस के लिए आवेदन करना है, तो लाइसेंस के लिए आवेदन कंट्रोलर को लिए करेंगे, पच्चीस हज़ार रुपये फीस देंगे जो कि स्टेट गवर्नमेंट प्रिस्क्राइब करे। देन उसके बाद 20 इसके रीड विथ हमने किसके साथ पढ़ा था, रीड विथ हमने 35 के साथ पढ़ा था। इलेक्ट्रॉनिक सिग्नेचर के सर्टिफिकेट की फीस भी कितनी है, पच्चीस हज़ार रुपये है, वो प्रमाणकर्ता प्राधिकारी द्वारा वसूल की जाएगी, ठीक है। उसके बाद 23 में हमने रिन्यू पढ़ा, रिन्यू के लिए आपको 45 दिन के पूर्व खत्म होने के 45 दिन के पूर्व क्या लगाना है, आवेदन लगाना, पाँच हज़ार रुपये जुर्माना होता है। 24 में हमने रिफ्यूज़ वाली पार कर दी, रिफ्यूज़ अगर कर रहे हो तो आपको हेयरिंग अपॉर्चुनिटी देनी है। उसके बाद 25 में आपने सस्पेंड वाली चीज़ें पढ़ी थी, ठीक है, सस्पेंड करने की पावर किसके पास होती है, कंट्रोल के पास होती है, ठीक है। लेकिन कंट्रोल जब भी करेगा तो जाँच करेगा, फिर सुनवाई का अवसर भी देना पड़ेगा। दस दिन से अधिक के लिए अगर सस्पेंड कर रहा है तो वो सुनवाई का क्या देगा, अवसर भी देगा। उसके बाद सस्पेंशन और रिवोक के बारे में बात करता है, क्या बात करता है कि भैया आपको सस्पेंशन और रिवोक की सूचना देनी पड़ेगी विधान में जो कि वृद्धनिष्ठ किया जाए, डाटा संचयन में जो भी। इसके साथ 26 के साथ हमें उनतालीस पढ़ना है, 26 के साथ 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 उनतालीस पढ़ना है। देन उसके बाद आपका सत्ताईस, सत्ताईस पे आ जाते हैं। सत्ताईस में प्रत्यायोजन की बात करती है कि कंट्रोलर अपनी पावर अपने कंट्रोलर को और कर्मचारी को भी दे सकता है। उसके बाद अट्ठाईस पे आ जाते हैं। अट्ठाईस में क्या लिखा है, अट्ठाईस में लिखा है कि भैया इन्वेस्टिगेशन वाली बात लिखी है, सेवेंटी एट के साथ पढ़ते हैं। यहाँ पे कंट्रोलर और अन्य अधिकारी का इन्वेस्टिगेशन के बारे में बात करता है। वहाँ पे 78 में पुलिस अधिकारी के इन्वेस्टिगेशन की बात करता है, बत्तीस में आपका डिस्प्ले के बारे में बात करता है, और तैंतीस में सरेंडर के बारे में बात करता है। सरेंडर किसको करना है? कंट्रोलर को करना है। सरेंडर किसको करना है? कंट्रोलर को करना है। लेकिन इसमें एक चीज़ लिखी है कि अगर आप असफल रह गए तो पाँच लाख रुपए जुर्माना आपको लग जाएगा। क्लियर? कथा कैसी चली? एक नंबर कथा चली है। ठीक, बार बार सुनोगे याद हो जाएगा। चलिए, ला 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 ला। पनिशमेंट यार आप लोग कर लेना है ना यार, आप लोग कर लेना पनिशमेंट यार। मैं थोड़ा सा ही पढ़ाऊँगा इसमें, ज़्यादा नहीं पढ़ाऊँगा क्योंकि बहुत दिक्कत है, बहुत ही ज़्यादा दिक्कत है, ठीक है। तो बाकी तो आप लोग समझदार हो, ज़्यादा वीडियो बना नहीं सकता, समय भी कम है मेरे पास, तो आप लोग ज़रा समझिए यार, चीज़ों को समझिए और समझ के समझिए और सुनिए। समझ समझ के समझ को समझो, समझ समझना भी एक समझ, समझ समझ के जो ना समझे मेरी समझ में वो ना समझ है, है कि नहीं? अरे यार रास्ता तो यार ख़राब हो गया, तो डिजिटल ले आऊँ क्या यार? हैं, सपोर्ट करो तो फिर डिजिटल तभी तो आएगा, ऐसा थोड़ी आएगा। सपोर्ट करो तभी आएगा भैया, ऐसा नहीं आएगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए ध्यान इसके बाद आगे बढ़ते हैं कहानी को लेते हुए। प्रकटीकरण अकेला याद कर लेना, चौंतीस में आपका प्रकटीकरण है, ठीक है। आ जाइए चैप्टर सेवन। चैप्टर सेवन किसके बारे में बात करता है? ये इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह प्रमाण पत्र के बारे में बात करता है। किसके बारे में बात करता है? इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह प्रमाण पत्र के बारे में बात कर रहा है भैया आपका चैप्टर सेवन, इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह प्रमाण पत्र के बारे में। क्योंकि अभी आपका क्या हो गया, इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह प्रमाण पत्र के बारे में, चिन्ह अकेला है, आप प्रमाण पत्र के बारे में बात करते हैं। आ जाइए, समझते हैं, समझते हैं, समझते हैं। आहा, जीना यहाँ इसके सिवा जाना कहाँ, जी चाहे तुझको ही आवाज दूं, तू है वहीं मैं हूँ यहाँ। सेम टू सेम है, थोड़ा सा, थोड़ा सा सेम टू सेम है, थोड़ा सा, थोड़ा सा, थोड़ा सा, ठीक है। अभी आपको, अभी आपको आएगा, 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 बिल्कुल आएगा। देखो कैसे आएगा। पैंतीस में मैंने बता ही दिया है कि प्रमाणकर्ता प्राधिकारी द्वारा इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह प्रमाण पत्र जारी किया जाना, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि आपको जब भी इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह प्रमाण पत्र जारी कर, मतलब आपको चाहिए, सर्टिफिकेट चाहिए, सीधी सीधी बात सर्टिफिकेट चाहिए, तो प्रमाणकर्ता प्राधिकारी के पास आपको क्या लगाना है भैया, आवेदन लगाना है। क्या लगाना है? आवेदन। जैसा कि आवेदन कर सकेगा, जैसा कि state government, central government prescribe करे, और पच्चीस हजार रुपये आपको पूरा विवरण देना <coughs> पच्चीस हज़ार रुपये फीस होगी, ठीक है। देन इसके बाद छत्तीस में लिखा है कि भैया अंकीय चिन्ह प्रमाण पत्र, डिजिटल चिन्ह प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए, अब डिजिटल के बारे में बात कर रहा है, ये इलेक्ट्रॉनिक के बारे में बात नहीं कर रहा है, ये बात कर रहा है डिजिटल के बारे में। जारी करने के लिए व्यपदेशन, व्यपदेशन मतलब डिजिटल सिग्नेचर के बारे में। अकेला व्यपदेशन याद रख लो कि डिजिटल चिन्ह प्रमाण प्रमाण पत्र जारी कराने के लिए या प्रमाण पत्र जारी कराने का व्यपदेशन, ठीक है। डिजिटल चिन्ह जारी प्रमाण पत्र जारी कराने का व्यपदेशन कहाँ है, छत्तीस में है। तो आप लोग इतनी सी चीज़ याद रख लो ना, बस इतनी सी तो चीज़ याद रखने यार, वाह यार। कुछ I P I P section भी देखे चलेंगे, I M P I M P, ठीक है। उसके बाद सत्ताईस सैंतीस में क्या लिखा है, थर्टी सेवन में लिखा है अंकीय चिन्ह प्रमाण पत्र का निलंबन। अब जारी कराने के लिए व्यपदेशन था, अब निलंबन, तो निलंबन आपको किसके साथ पढ़ना है, पच्चीस के साथ भैया। निलंबन आपको किसके साथ पढ़ना है, पच्चीस के साथ भैया। और किसके साथ पढ़ना है, छब्बीस के साथ भैया। तो यही तो बात है, आपको देखो छब्बीस में भी निलंबन प्रतिसरण की सूचना छब्बीस के साथ उनतालीस पढ़ा था ना, उसके बाद आपको छब्बीस की जो आपको सूचना जो आपको पच्चीस के साथ पढ़ना है निलंबन, ठीक है। यहाँ पे आपका अंकीय चिन्ह प्रमाण पत्र में का निलंबन है, ठीक है। तो प्रमाण पत्र प्रमाणकर्ता प्राधिकारी निलंबन कर सकता है, वहां पे कौन कर सकता है, अनुज्ञप्ति की जब भी बात आए तो कंट्रोलर लगा के आ जाना, और अगर प्रमाण पत्र की बात आए तो प्रमाणकर्ता प्राधिकारी द्वारा लगा के आ जाना, क्योंकि वो टू जी में है और ये टू एम में है, ठीक है। उनमें से एक को कंट्रोलर बनाया जाता है, ठीक है, ये आप चूकना मत। परंतु पंद्रह दिन से अब अनधिक अवधि के लिए अगर आप अवधि का निलंबन तब तक नहीं किया जाएगा जब तक कि सुनवाई का अवसर ना दे दिया जाए। और दस दिन वाला, दस दिन वाला, ठीक है, वहां पे पच्चीस में तो आपको याद आया ना, तो आपको ऐसे अगर नहीं आया ना तो पच्चीस के बारे में लिख लो अनुज्ञप्ति का निलंबन, और आप यहाँ पे लिख लो थर्टी सेवन में डिजिटल सर्टिफिकेट का निलंबन, यहाँ पे लिख लो पंद्रह दिन तक करा जाएगा, यहाँ पे लिख लो दस दिन तक करा जाएगा। और अगर इससे अगर कर, करना है तो पहले सुनवाई करो। यहाँ पे पावर ऑफ कंट्रोलर, यहाँ पे पावर ऑफ प्रमाणकर्ता प्राधिकारी, यहाँ पे टू के एम में, यहाँ पे टू के जी में, लाइसेंसी जेड में, ठीक है, क्लियर। आशा करता हूँ आप लोगों को बहुत अच्छे से याद हो रहा होगा चीज़ें, ठीक है। कायदे से है तो याद ही करने चीज़ें आपको, फिर भी ठीक है। अंकीय चिन्ह प्रमाण पत्र का प्रतिसंग्रहण आपको अच्छे से याद हो गया, 26 के साथ इसको पढ़ाएंगे। प्रमाणकर्ता प्राधिकारी को सूचना देनी पड़ेगी, इसके बारे में बात करता है। और आपका 28 के साथ 29 भी, तो आप निलंबन प्रतिसरण के बारे में तो देखो यार ऐसे याद रख लो, प्रमाणकर्ता प्राधिकारी की इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह में क्या है। 35 में आपका पच्चीस हजार रुपये फीस लेगा, प्रमाणकर्ता प्राधिकारी को आवेदन लगाना है सेंट्रल गवर्नमेंट जैसे कि प्रिस्क्राइब करे। 36 में व्यपदेशन है, इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह प्रमाणकर्ता प्राधिकारी द्वारा जारी करे जाने का व्यपदेशन है 36 में। 37 में डिजिटल चिन्ह के सर्टिफिकेट जारी कराने के बारे में निलंबन है। उसके बाद 38 में प्रतिसंग्रहण के बारे में बात करी गई है। 39 में आपके किसके बारे में बात करी गई है, प्रतिसंग्रहण और निलंबन की सूचना के। इस तरीके से अगर आपने याद कर लिया तो बढ़िया, ठीक है। और आपका दोनों जो सस्पेंशन सस्पेंड वाली चीज़ें हैं, यहाँ पे अनुज्ञप्ति में 10 दिन और यहाँ पे प्रमाणकर्ता प्राधिकारी में 15 दिन और सेक्शन याद रख लेना, बस इतना आपको काम है। यहाँ पे कंट्रोलर और वहाँ पे सर्टिफाइंग अथॉरिटी, ये आपको अगर इतना याद हो गया तो आपका यहाँ से फ्री निकल गया, ठीक है। इसके बाद आते हैं चैप्टर 8 में। चैप्टर 8 में यूज, उपभोक्ता, उपभोगकर्ता, उपभोगकर्ता सब्सक्राइबर के बारे में बोल रहा है कि सब्सक्राइबर कर्ता का उल्लंघन है। किसका उल्लंघन है भैया? सब्सक्राइबर कर्ता का उल्लंघन है, उल्लंघन। चलो सब्सक्राइबर कर्ता का उल्लंघन है, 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 है। ये कहाँ से दिया है आपका? ये 40 से सैंतीस सैंतालीस तक दिया है। सब्सक्राइबर का उल्लंघन कहाँ दिया है? 8 में। ये कहाँ दिया था? जेड के जी में शायद। देखो cross check, cross check, cross check, ठीक है, बढ़िया, याद है, याद है ना, याद है, याद है, ठीक है। 40 युग्म की, युग्म की का उत्पादित किया जाना, और टू एक्स में हमने बड़े अच्छे से पढ़ा था पेयर की पेयर, तो ये इसी के बारे में बोल रहा है। 40 युग्म की का उत्पादित किया जाना। 40 ए इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह प्रमाणकर्ता का उपयोगकर्ता के कर्तव्य, ड्यूटी कहाँ है भैया? सब्सक्राइबर की ड्यूटी, इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह प्रमाणकर्ता के उपयोगकर्ता के manner of prescribed, as a manner prescribed. उसके बाद 41 में है इलेक्ट्रॉनिक चिन्ह प्रमाणकर्ता की अभिस्वीकृति, प्राइवेट की का नियंत्रण जेड सी कंट्रोलर, कंट्रोल कौन करता है भैया? ये बोल रहा है कि चिन्ह प्रमाणकर्ता कुछ कुंजी गोपनीय नहीं है, तो जेड उपयोगकर्ता इसकी सूचना प्रमाणकर्ता प्राधिकारी को देगा। बस इतनी सारी चीजें। अरे सैंतालीस तक नहीं है ये, ये तो अपना इकतालीस, बयालीस और चालीस इसके बारे में आपका बोला गया है। इसमें से सिर्फ और सिर्फ एक, इसमें जो चालीस ए भी लिख लो और चालीस लिख लो, इसको फटाफट पढ़ लेते हैं। उल्लंघन के, सब्सक्राइबर के उल्लंघन के बारे में अगर एक आध क्वेश्चन बना तो बना, नहीं तो मेरे ख्याल से तो एक ही बनेगा, एक ही बनेगा जो कि पूछने लायक सा लग रहा है चैप्टर एट में, ठीक है। सब्सक्राइबर का कि भैया चालीस में क्या है, चालीस में पेयर की है, चालीस में क्या है, पेयर की का उत्पादित किया जाना, ठीक है। चालीस ए में क्या है, चालीस ए में है परेशानी, कैसी परेशानी भैया, उपभोक्ता की ड्यूटी क्या है, ठीक है। उसके बाद इकतालीस में क्या है, और देन उसके बाद लास्ट बयालीस, और बयालीस वही है कि अगर आपकी प्राइवेट की क्या हो गई है, गोपनीय नहीं है, तो इसकी सूचना किसको देनी है, नोटिस देना है आपको किसको, प्रमाणकर्ता प्राधिकारी को। ऐसे इतना सा याद रखना है। इकतालीस में आपका अभी स्वीकृति है, याद तो हो ही गया होगा यार, होया। ये बहुत सिंपल सिंपल सी चीज़ें थी। अरे यार इनकी भी ख़त्म हो गई है और समझ नहीं आ रहा यार चीज़ों को कि क्या है यार, ये भी ख़त्म हो गया है और इंक भी नहीं बची है। अब क्या किया जाए। मंजिल और मुसाफिर हो गया, सभी ख़त्म हो गई भैया, सभी ऐसे तूने। ठीक है, नौ और ग्यारह बहुत इम्पोर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है भैया। नौ और ग्यारह बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं, तो आप लोग थोड़ा सा चिंतित रहें उस चीज़ के लिए। चलिए कल देखेंगे यार, आज मेरा वो भी ख़त्म हो गया, आप लोगों को दिख भी नहीं रहा, कल देखते हैं इस सब चीज़ों को, ठीक है। है मेरे पास तैयार है आपका फोर्टी थ्री की पेनल्टी सिक्सटी सिक्स ई में आपको देखने मिलेगी, तो ये सब चीज़ें आपको देखने मिलेगी वहाँ पे, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आप लोग सतर्क रहना। और फोर्टी फाइव अब, अब तो कहानी मेन स्टार्ट हुई है, आपको जहाँ से क्वेश्चन बनने के चांस आपको बनेंगे तो वहाँ से ही आपको बनेंगे। चलिए ठीक है, नमस्कार, शुक्रिया, धन्यवाद। और इतना याद कर लेना बस, इतना काफ़ी है आप लोगों के लिए, है ना। और यहाँ पे आपको वो है, ठीक है, तो ये आप लोग बड़े अच्छे से याद करना चीज़ों को। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत जल्द बनाऊंगा इस पर।